हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका D Saraswati academy YouTube channel में। आज का प्रश्न arthshastr क्लास टेंथ के एक चैप्टर विकास से है। प्रश्न उत्तर जानने से पहले वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना। प्रश्न है, विकास मापने का UNDP का मापदंड किन पहलुओं में विश्व बैंक के मापदंड से अलग हैं? इसका उत्तर है UNDP यानी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम और विश्व बैंक दोनों ही देशों के विकास को मापने के मापदंड बनाते हैं, लेकिन इनके दृष्टिकोण अलग हैं। विश्व बैंक मुख्य रूप से आय, जैसे प्रति व्यक्ति आय को देखता है। इसके अनुसार जिस देश की प्रति व्यक्ति आय अधिक है उसे विकसित माना जाता है। इसका जोर आर्थिक विकास पर है, यानी केवल पैसे या संपत्ति की उपलब्धता पर। वहीं UNDP का मापदंड आय के अलावा तीन मुख्य पहलुओं पर भी ध्यान देता है: जीवन स्तर, शिक्षा और स्वास्थ्य। इसे मानव विकास सूचकांक यानी HDI कहा जाता है। UNDP मानता है कि केवल आय से विकास नहीं मापा जा सकता। इसके अनुसार अगर किसी देश में लोगों का जीवन स्तर, शिक्षा का स्तर और स्वास्थ्य सेवाएं अच्छी हैं, तभी उसे विकासशील या विकसित माना जाएगा। इस प्रकार UNDP के मापदंड विश्व बैंक के मापदंड से अधिक समग्र और मानव केंद्रित हैं। तो यही था इस प्रश्न का उत्तर। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को Like और चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर देना और अपने सबसे बेस्ट फ्रेंड को ये वीडियो जरूर शेयर करना। और अगर कोई प्रश्न पूछना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।